नमस्कार लेलीका इल्वे चैनल में आपका स्वाधत है आज आपको कॉफी बनाना बताते हैं अगर आपको पसंद आता है तो आप अमरे चैनल के लाइट एंड सब्सक्राइब करें कॉफी बनाना बहुत असान है और इसमें ज्यादा कुछ समागरी को जुकत नहीं पड़ती है तो चलिए रेश्टोरेंट में हम कॉफी आज बनाते हैं और साथ में आपको बताते हैं कॉफी आपको जितने quantity में बनाना इतने coffee रखना है, चीनी, दूर, चॉकलेट पाउडर, सबसे पहले हमें क्या करना है, कि एक cup का प्याला लेना है, ठीक है, इसमें जितनी coffee बनाना है, उसी साथ एक cup में, कम से कम तीज स्पून, तीज स्पून, तीज स्पून, इस परकार आप coffee डाले, जितने, और चीनी जो है, चीनी तो कुछ लोग मीठा पसंद करते हैं, कुछ लोग मीठा नहीं पसंद करते हैं, तो आप उन्नीक हिसाब साथ चीनी डालेंगे, फिलहाल हम एक cup में नहीं हिसाब से, क्लिकर टीज स्पून है, तो चार समझ, चलिए हम राही लेते हैं, अपने अंदास से, ठीक है, और इसे अकार थोरी से इस में पानी डाले, थोरी से बिल्कुल पानी डालना है, ज्यादा पानी नहीं डाले, और पानी डाले क्적 Ю क्बद्ध क्यां करना है, एक-दो ब्रोग डालना है, और इसको अच्छी तरह से इस परकार अपने, फैटते रहें, कम पांच दस मिर तक आपको इसको पेटना है इसकार लेखे बिल्कुर ठीक इस प्रकार के जाग बनना स्टार्ट हे जाएंगे इस प्रकार पेटे रहें आप और जब आपको रेस्टोरेंट इस टारी में कॉफी पीना हो तो इस्टूल हम घर में पनापत कॉफी बनाएं पांच से दस मिर तक याद रखें तक तक आपको इस प्रकार करना है जब तक इसमें जाग उत्पर नहीं हो जाएं तो चलिए अब थोड़ी सी दूद को भी गरम क जब तक हमारे दूद थोड़ी गरम हो रहा है तक तक फेश्टे में इसे एक बार ऐसे फेट लेते हैं बान दसमर तक जब तक पहरी बताते हैं कि जाग उत्पर नहीं हो तो आप अपने घर में इसे फटापट बनाने की प्यारी करें और इस तरह से पेश्ट बनाके आप च लग सकते हैं मैं आपको बता दो किसके बनाने की कई तरीके हैं कॉफी जब बनाते हैं एक बोटल ले बोटल में आप चीनी और कॉफी को डालकर अच्छी तरह से उसको इस प्रकार हिला दे और हिलाने के बाद और जाग उत्पन हो जाएंगे या आप मिक्सी में भी इसका जो कलर है बिल्कुल चेंज ना हो जाए इस प्रकार आप इसको कुछ जल्दी जल्दी तरह से चुके रखते हैं देखिए बिल्कुल कि इस प्रकार इसके कलर चेंज हो गये हैं देखिए इस प्रकार आसमानी से हमारा कॉफी त्यार हो जाते हैं देखिए इसका कलर ब गैस को बंद कर लेते हैं और कप में डाल लेते हैं दूर डालने के बाद जो हमने इस करका कॉफी और चीनी का जो पेश त्यार किये हैं इसको इसके उपर से डाल दें दालने के बाद थोड़ी सी अच्छी तर चलाने देखिए कितना अच्छा कॉफी हमारा बिलकुल त्यार है और इसमें थोड़ी सी चौकलेट पाउडर है यह हम डालने के हैं परसे देखिए हमारा कॉफी कितना बढ़ी है रेस्टोरेंट इस्टाइल में क्या रहा है इसके उपर से थोड़ी सीज़ पर दाल देखिए हमारा कॉफी बिलकुल रेड़ी हो चुका है और कॉफी बनाने के मशीन भी होती है आपको पता होगा तो क्यों ना हम घर में बीना मशी देखिए और इसी तरह से रेस्टोरेंट इस टायल में कॉफी टियार करें हमने बताये हैं की कॉफी बोटल्स के द्वारा भी आप बना सकते हैं बोटल में डालके इसको अच्छी तरह से इलाके या मिक्सी के जार में भी अप चाहे तो पीच सकते हैं उसे घुमा के या तक गुमा के भी आप डाल सकते हैं तो तो ना हम घर को ही रेश्टूडेंट बना ले तो आप कॉफी आप अपने घर में बनाए और अपने परिवार को या अपनी दोस्तों को गर्मा गरम कॉफी पिलाए और बताए कि यह कॉफी आपको कैसा लगा हम मिलते हैं अगले वीडि झाल सकते हैं